बहुत दिनों से लगातार एक कमेंट आ रहा था। कमेंट था कि एक ऐसा वीडियो बनाए जिससे पता चले कि अंबेडकर द्वारा लिखी गई कौन-कौन सी किताबें पढ़नी चाहिए। इसी पर आज हम ये वीडियो लेके आए हैं। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रीटा और आप देख रहे हैं bheem sena। आपने बहुत सारी किताबें पढ़ी होंगी और अगर बहुत नहीं भी पढ़ी होंगी तो थोड़ी बहुत तो ज़रूर पढ़ी होंगी। पढ़ने के साथ-साथ अनेक व्यक्तियों ने भी बहुत सारी किताबें लिखी हैं और जब किताबों की बात हो रही हो तो हमारे संविधान निर्माता कैसे पीछे रह सकते हैं। संविधान निर्माता BABA SAHEB BHIM RAO AMBEDKAR ने भी अपने जीवन काल में बहुत सारी किताबें लिखी और पढ़ी हैं। अगर आपको पता ना हो तो उस समय डॉक्टर अंबेडकर को कोलंबिया यूनिवर्सिटी ने विश्व का नंबर एक स्कॉलर घोषित किया था। डॉक्टर अंबेडकर पूरे विश्व में अपनी किताबों और डिग्रियों के लिए जाने जाते हैं। अंबेडकर के निजी पुस्तकालय राजगृह में कम से कम पचास हजार से ज्यादा किताबें मौजूद हैं और इस दुनिया की सबसे बड़ी निजी लाइब्रेरी उसे कहा जाता है। डॉक्टर अंबेडकर की गिनती आधुनिक भारत के सबसे ओजस्वी और तेजस्वी लेखकों में से की जाती है। विश्व के लगभग हर देश में संविधान निर्माता के प्रशंसक आज भी मौजूद हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को हिंदी, अंग्रेजी, Sanskrit, French, Pali, German, Marathi, Persian और गुजराती जैसी नौ भाषाओं का ज्ञान था। अंबेडकर ने अपने विचारों को कई किताबों में उतारा, वहीं उनके जीवन पर भी कई किताबें लिखी गई। ऐतिहासिक तथ्यों के अनुसार अंबेडकर ने अपने पूरे जीवन काल में कई किताबें और पत्रिकाएं लिखी थी, पर इतिहासकारों में इस नंबर को लेकर आज तक टकराव देखने को मिलता है। वो इसलिए क्योंकि अंबेडकर द्वारा लिखी गई कई पत्रिकाएं, भाषण और लेख को भी नए भारत में किताब का रूप देकर प्रकाशित किया गया है। आज हम बात करेंगे बाबा साहेब द्वारा लिखी गई कुछ प्रमुख किताबों के बारे में जो हमारे देश और जनता पे एक गहरा असर छोड़ती है। एक और बात मैं इसमें ऐड ऑन करना चाहूंगी कि ये सारी किताबें जो भी अभी मैं आपको लिस्टिंग बताऊंगी, इनमें से इंग्लिश में भी अवेलेबल हैं और यही किताबें हिंदी में भी आपको मिल जाएंगी। मैं कोशिश करूंगी कि आपको डिस्क्रिप्शन में सारी बुक्स का लिंक दे दूं ताकि आप इन बुक्स को ऑर्डर कर सकें और पढ़ सकें। सबसे पहली बुक का नाम है Annihilation of Caste-1936, जिसका मतलब है जाति का उन्मूलन 1936। जाति का उन्मूलन किताब मूल रूप से अंबेडकर द्वारा 1936 में लिखी गई है और ये किताब एक भाषण पर लिखी गई थी। इस किताब को बाद में एक निबंध के रूप में विकसित किया गया और अंबेडकर ने इस किताब को खुद प्रकाशित किया था। निबंध में अंबेडकर ने हिंदू धर्म को पुरुष प्रधान और महिला हितों से घृणा और दमन फैलाने वाला बताया था। इसकी जाति व्यवस्था और इसके धार्मिक ग्रंथों की आलोचना की थी। उन्होंने तर्क दिया कि अंतरजातीय भोजन और अंतरजातीय विवाह जाति व्यवस्था को खत्म करने के लिए पर्याप्त नहीं है, लेकिन ये जाति व्यवस्था को खत्म करने का असली तरीका बन सकता है।
ये किताब है Annihilation of Caste और ये किताब का पूरा डिस्क्रिप्शन एक हिंदू समाज पर, अंबेडकर हिंदू को लेकर क्या सोचते थे, हिंदू धर्म को लेकर क्या सोचते थे, उस पर निर्धारित है। आपको ये किताब एक बार ज़रूर पढ़नी चाहिए अगर आप बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के फॉलोवर हैं तो। अगली किताब है Who Were the Shudras 1946। इसका मतलब है शूद्र कौन थे 1946। अंबेडकर की ये किताब शूद्र वर्ण की उत्पत्ति की चर्चा करती है। अंबेडकर ने इस किताब को भारतीय सामाजिक कार्यकर्ता और जाति सुधारक ज्योतिराव फूले को समर्पित किया था। अंबेडकर ने हिंदू धार्मिक ग्रंथों जैसे कि ऋग्वेद, महाभारत और अन्य वैदिक धर्म ग्रंथों का संदर्भ देते हुए जाति व्यवस्था की कई बातों का उल्लेखन इस किताब में किया है। उनके अनुसार शूद्र मूल रूप से आर्य थे और क्षत्रिय वर्ण का हिस्सा थे। अंबेडकर ने इस किताब में आर्यन जाति के सिद्धांतों पर भी चर्चा की है। ये किताब Who Were the Shudras है, यानी कि शूद्र कौन थे, शूद्र की उत्पत्ति, शूद्रों के बारे में उनका क्या था, नींव क्या थी उनकी, सारा कुछ अंबेडकर ने इस किताब में बताया हुआ है। अगली किताब है The Problems of Rupee, Its Origin and Its Solution 1923। इसका मतलब है रुपए की समस्या, इसका मूल और इसका समाधान 1923। बाबा साहेब की ये किताब आज़ादी से पहले भारत में पैसों से जुड़े सवालों और समस्याओं को उठाती है। इन्हीं सवालों और समस्याओं की वजह से ही भारतीय रिजर्व बैंक का गठन हुआ था। ये किताब 1923 से भारतीय मुद्रा और बैंकिंग के इतिहास के बारे में बताती है। अगली किताब है Caste in India 1917, भारत में जातियां 1917। असल में ये किताब बाबा साहेब अंबेडकर द्वारा न्यूयॉर्क में मानव शास्त्रीय समारोह में पढ़ा गया एक पेपर था, जिसमें अंबेडकर ने एक सामाजिक घटना पर एक प्रस्तुति दी थी जो ब्राह्मणों की रणनीति से निकली हुई मानी जाती है। इस पेपर को किताब का रूप देते हुए अंबेडकर ने इसमें विवाह व्यवस्था और इसका अनुकरण करने वाले अन्य समूहों के बारे में लिखा है। अगली किताब है The Buddha and His Dhamma 1957। ये अंबेडकर की अंतिम किताब थी। बुद्ध की तरफ तो हर कोई खिंचा चला जाता है, पर अंबेडकर जैसे पढ़े लिखे लोग भी बुद्ध से इतने प्रभावित थे कि उन्होंने बुद्ध धर्म अपना लिया था। अंबेडकर की ये किताब बुद्ध के जीवन और बौद्ध धर्म पर प्रकाश डालती है। इस पुस्तक में उनके द्वारा उठाए गए बुद्ध से जुड़े विचार, विमर्श, चार आर्य सत्य, आत्मा के सिद्धांत, कर्म और पुनर्जन्म और अंततः भिक्षु बनने की कहानी है। The Buddha and his Dhamma Ambedkar की आखिरी किताब थी। ये किताब पांडुलिपि में लिखी गई थी और इसके बाद इसको हिंदी में प्रकाशित किया गया। तो ये कुछ ऐसी किताबें थी जो बहुत इंपॉर्टेंट किताबें हैं, जो अंबेडकर के व्यक्तित्व को बताती है, जो अंबेडकर की विचारधारा को बताती है, अंबेडकर द्वारा जो भी पढ़ाई की गई या फिर उनके द्वारा जो भी एक्सपेरिमेंट्स किए गए, जो भी उन्होंने अपने पूरे जीवन काल में विचार विमर्श किए, उन पर निर्धारित किताब है। कुछ भाषण हैं तो कुछ किताब हैं जो अंबेडकर ने खुद लिखी हैं।
ये किताब आपको एक बार तो ज़रूर पढ़नी चाहिए। इन किताबों का थोड़ा बहुत सार मैंने आपको बता दिया, लेकिन आप इन किताबों को खरीदें और पढ़ें, तब आपको समझ आएगा कि किस तरह की विचारधारा, अगर अंबेडकर किसी धर्म के अगेंस्ट भी थे या फिर किसी धर्म को फॉलो नहीं करना चाहते थे तो वो किस वजह से था, अंबेडकर की क्या सोच थी उसके पीछे। आप ज़रूर पढ़ें और हमें बताइएगा कि ये बुक्स पढ़ने के बाद आपको कैसा लगा या ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये भी ज़रूर बताइएगा। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।